और भाग्य, कर्म बड़ा है या भाग्य बड़ा है, उनमें बहस हो गई और दोनों का ही महत्व कम, एक एक दूसरे से कम नहीं है, परंतु अंत में भाग्य की जीत हुई। वो जीत किस प्रकार, अंत में कर्म की जीत हुई। और वो जीत कैसे होती है, हम आपको एक कहानी कविता द्वारा समझाते हैं। एक बार अपने भारतवर्ष में सूखा पड़ गया, वर्षा नहीं हुई। वर्षा नहीं हुई तो सभी लोग परेशान हुए और फसल नहीं हुई तो ज्योतिषियों के पास गए। उन्होंने कहा कि विप्र जी ये बताओ कि वर्षा हो नहीं रही, अब कैसे जिएं। तो ज्योतिषविदों ने विचार करके बताया कि भाई तुम्हारा तुम्हारा जो संदेह है वो तीन वर्ष बाद निवारण होगा। जब भगवान शंकर कैलाश पर्वत से शंख बजाएंगे तब वर्षा होगी और तभी खेती हरियाएगी, तब तक आप जैसे भी हो दिन काटो। उधर क्या होता है कि भगवान शिव को भी जिज्ञासा हुई कि भाई सूखा पड़ रही है तो हम देखें कैसे लोग रह रहे हैं। तो बड़े लाचार और बड़े परेशान लोग थे, भूखे प्यासे। परंतु एक कर्मशील किसान, कर्मठ, जो कर्म को ही महत्व देता था, वो खेत को जोतता हुआ पाया। भगवान शिव साधु के रूप में थे, वो उन्हें पहचान नहीं पाया। तो साधु रूप शिव ने पूछा कि भाई तुम क्यों खेत को जोत रहे हो, वर्षा तो होनी नहीं है और तुम इसे सूखे में जोतने से क्या फ़ायदा, वर्षा होगी, पलेबा होगी, तब खेत बोया जाएगा। तो उसने किसान ने कहा कि हे साधु महाराज, जो मेरा काम है वो मुझे करना है। मैंने सुन रखा है कि तीन वर्ष तक वर्षा नहीं होगी, पर तीन वर्ष में तो मैं हल चलाना ही भूल जाऊंगा। तो शिवशंकर महाराज का, भगवान का मस्तिष्क चकरा गया। सोचने लगे, अरे भाई तीन वर्ष में जब ये किसान हल चलाना भूल सकता है तो तीन वर्ष बाद मैं शंख बजाना भी भूल सकता हूं। तो शिवजी के मन में जिज्ञासा हुई, क्या मैं शंख बजाना भूल तो नहीं गया? उन्होंने झोली में से तुरंत शंख निकाला और बजा दिया और शिव शंख के बजते ही झमाझम वर्षा होने शुरू हो गई और खेती बाड़ी हरिया गई। इसी को हम एक कविता के रूप में प्रस्तुत करते हैं कि एक बार की बात हुआ ऐसा अपकरसा, सूखा पड़ गया नहीं देश में कहीं पर बरसा। सर्वजन हुए निराश गए वो ज्योतिर्विद पर, कहो विप्र जी कैसे जिए भूमंडल पर।
महाराज कैसे जिए? तो ज्योतिषियों ने कहा कि तीन वर्ष के बाद मिटेगी तेरी शंका, गिरी कैलाश बजाएं जब शिव शंकर शंखा। यानी जब शिव शंकर भगवान शंख बजाएंगे तो बजते ही शिव शंख के वर्षा हो जाएगी, तुरंत तिहारी खेती बाड़ी हरी आएगी। मन जिज्ञासा हुई भ्रमण आए त्रिपुरारी। अब शिव जी के मन में भी एक जिज्ञासा हुई कि भाई देख तो ले कैसे लोग जी रहे हैं ऐसी भूख सूखा में और महामारी में, मतलब कि अन्न की कमी में। मन जिज्ञासा हुई भ्रमण आए त्रिपुरारी, चल बिलोक लें जनता को लई बैल सवारी। बैल पर बैठकर अपनी नादिया पर बैठ करके चल दिए। निरख रहे सर्वत्र वो जनता की लाचारी, और भूख प्यास से पीड़ित थी जनता बेचारी। परंतु कर्मशील एक कृषक, कर्मशील एक कृषक जोतता खेत को पाया, और साधु वेश में थे भगवान पहचान न पाया। गए कृषक के पास, गए कृषक के पास कही शिवशंकर बानी, क्यों चलाते हो हल, बरसता नहीं जब पानी। भगवान शिव ने कहा भाई एक बात बताओ कि जब बारिश नहीं होनी तो खेत बोया नहीं जाना, तो तुम व्यर्थ में हल क्यों चला रहे हो? बोले साधु महाराज एक बात सुनो, मेरा काम है हल चलाने का, मैं चलाऊंगा बराबर, नहीं तो मैं हल चलाना भूल जाऊंगा। सत्य वचन है साधु, किसान ने कहा सत्य वचन है साधु तेरा मैंने स्वीकारा, और हल न चलाऊं तो बन जाऊं मैं नाकारा, मैं नाकारा भी हो जाऊंगा। है जो मेरा कर्म, है जो मेरा कर्म साधमो वही निभाना, और भूल न जाऊं तीन वर्ष में हल ही चलाना। मैं तीन साल में हल चलाना नहीं भूल जाऊंगा। तो शिवजी के दिमाग चकराने लगा। सुने कृषक के वचन प्रभु मस्तिष्क चकराया, कहीं शंख बजाना भूल न जाऊं मन में समाया। शिवजी को शंका हुई कहीं मैं शंख बजाना ही न भूल जाऊं तीन साल में। तो झोली में से शंख निकाला और तुरंत बजा दिया शंख, तुरंत बजा दिया शंख, मिटे जन जन अपकर्षा, और बरसे बजते ही शिव शंख झमाझम हो गई वर्षा। जनता का संदेह मिट गया और कलेश दूर हो गए। अब करसा माने कलेश। वर्षा के होते ही सर्वत्र हरियाली छाई और हरित भरित हुई फसलें चहुदिस में लहराई। जीत चुका था कर्म, जीत चुका था कर्म, भाग्य ने बाजी हारी। जीत चुका था कर्म, भाग्य ने बाजी हारी, और कर्म और अभ्यास पर रहना तुम बलिहारी। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें कर्म करना है, फल को नहीं देखना है, ना भाग्य को देखना है, और अपने कर्म पर अटिक रहना है। धन्यवाद।